Hello everyone, welcome to my another video. और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ ये मेकअप लुक कैसा लग रहा है आप लोग को, सबसे पहले तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मैंने ये बहुत ही इजी वे में किया है, अगर आपको मेकअप नहीं भी आता है तो फिर भी आप इस मेकअप को आराम से कर सकते हो, देख सकते हो। तो ये मैंने दिवाली के लिए क्रिएट किया है, बहुत ही इजी वे में मैंने बताया है। तो आप चलिए शुरू से एंड तक मेरे वीडियो को देखिए और आपको समझ में आ जाएगा कि ये मेकअप मैंने कैसे क्रिएट किया है, ये लुक मैंने कैसे क्रिएट किया है। तो इस मेकअप को देखने के लिए आपको मेरा वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो।
कोई भी मेकअप करने से पहले हमारे स्किन को प्रिपेयर करना पड़ता है, स्किन केयर करना पड़ता है। तो मेरा फेस अभी क्लीन है, मैं फेस वॉश करके आई हूँ। उसके बाद हम सबसे पहले यूज करेंगे टोनर। टोनर लगाने के बाद मैं लगाऊंगी मॉइस्चराइज़र। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप बोरो प्लस यूज़ करें। ड्राई स्किन मेरी भी है बट अभी मेरे पास नहीं थी तो इसलिए मैंने बोरो प्लस नहीं लगाया। तो टोनर लगाने के बाद एक दो मिनट तक हम छोड़ देंगे, एक दो मिनट नहीं, जब तक वो ऑब्जर्व हो जाता है तब तक। उसके बाद हम लिप बाम लगा लेंगे। लिप बाम लगाना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद हम लगाएंगे मॉइस्चराइज़र। आपकी अगर नॉर्मल नॉर्मल या ऑयली स्किन है तो कोई भी मॉइस्चराइज़र लगा सकते हो। अगर ड्राई स्किन है तो कोई अच्छा सा मॉइस्चराइज़र लगाएं, वरना फाउंडेशन वगैरह यूज करने के बाद ना आपका बिल्कुल ड्राई ड्राई सा फेस हो जाएगा। इसके बाद मैं लगा रही हूँ प्राइमर। प्राइमर में मैं यूज कर रही हूँ एलोवेरा जेल। आप कोई सा भी प्राइमर यूज कर सकते हो। एलोवेरा जेल सबके पास होता है, इसलिए मैंने आज एलोवेरा जेल ही यूज़ किया है। और एलोवेरा जेल ना बहुत अच्छा प्राइमर है। प्राइमर इसलिए हम यूज़ करते हैं ताकि हमारे जो पोर्स है वो क्लोज़ हो जाए और हम जो मेकअप करते हैं ना वो स्किन के अंदर ना जाए, तो हमारे स्किन को इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। इसके बाद मैंने ले लिया है कंसीलर और जहाँ भी डार्क स्पॉट है वहाँ पर मैं लगा लूँगी और इसे हम अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी होता है मेकअप में। जितना अच्छा से आप ब्लेंड करोगे ना आपका बेस उतना ही सुंदर सा निखर कर आएगा। तो देखिए ये अच्छे से ब्लेंड हो गया है। अब मैं उसी कंसीलर से अपने आईब्रो भी डिफाइन कर लूँगी ताकि मेरा आईब्रो अच्छे से निखर कर आए।
और हाँ, प्राइमर लगाने के बाद आप दो मिनट तक अपने स्किन को रेस्ट दीजिएगा ताकि जो प्राइमर है वो सेट हो सके। और प्राइमर प्राइमर को कभी भी रगड़ कर नहीं लगाना चाहिए, डैप डैप करके स्किन में लगाएं ताकि वो हमारा जो पोर्स है वो अच्छे से बंद हो जाए। उसके बाद देखिए मैंने आईब्रो को डिफाइन कर लिया, अच्छे से अच्छे से ब्लेंड कर दिया है।
अब हम लगाएंगे फाउंडेशन। तो ये मैंने फिटमी का फाउंडेशन लिया है, तो इसे हम थोड़ा सा ही लेंगे। कोई भी चीज़ हम लेते हैं ना फाउंडेशन या कंसीलर वगैरह, तो थोड़ा कम ही यूज़ करें। कैमरे में तो बहुत ज़्यादा लोग यूज़ कर लेते हैं, बट ऐसे रियल में आपको बहुत ऑफवर्ड फील होगा और ऐसा ना लगे कि जोकर ही हम बन गए हैं, तो इसलिए थोड़ा कम यूज़ करें ताकि थोड़ा अजीब भी ना लगे और आपका मेकअप भी बहुत अच्छा लगे। तो यहाँ मैंने फाउंडेशन ले लिया है और इसे हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। जैसे कि मैंने बताया, जैस जितना अच्छा से आप ब्लेंडिंग करोगे ना आपके फाउंडेशन को, आपका बेस उतना ही अच्छा आएगा निखर कर। और हाँ, गला और कान को बिल्कुल ना भूले, ऐसा ना हो कि आपका स्किन वाइट दिखे और आपका जो गला है और ईयर है वो बिल्कुल अनइवन दिखे। और जो भी आप ड्रेस पहनने वाले हो तो उसे पहले आप पहन ले और उस हिसाब में मेकअप करें कि आपका जितना गला ऊपर से दिख रहा है उसे भी आप ना छोड़ें, उसे भी आप उसमें भी सारा प्रोडक्ट यूज करें। उसके बाद हम आईब्रो में आईब्रो पेंसिल भर लेंगे और उसे हम कॉम भी कर लेंगे, जो हमारा ब्रश है ना उसे हम सेट कर लेंगे। तो ये जो मेरा आईब्रो पेंसिल है ये डार्क ब्राउन है, ब्लैक नहीं है, क्योंकि मेरे आईब्रोज़ है ना वो घने हैं, तो मैं ब्लैक अगर यूज़ कर लेती हूँ तो वो बहुत ही अजीब दिखता है, तो इसलिए मैं ब्राउन ही यूज़ करती हूँ। उसके बाद हम आई मेकअप स्टार्ट करेंगे। तो आई मेकअप करने के लिए मैंने जो डार्क ब्राउन होता है ना वो लिया है और वो मैं आई क्रीज़ पर बस लगाऊंगी और कहीं नहीं। आई को ना एक मतलब कि क्रीज़ पर जैसे आप लगाओगे ना तो आपका अलग से निखर कर आएगा आई शेडो। तो बस हम देख रहे हो आप, बस क्रीज़ पे मैं लगा रही हूँ और डार्क ब्राउन कलर मैंने लिया है, तो लेके मैं इसे अच्छे से स्मज कर लूँगी। उसके बाद हम लेंगे डार्क ब्लू कलर और मैंने हाथ से लगाया है। जो भी beginners है उनके पास बहुत महंगे महंगे ब्रश वगैरह नहीं होते हैं, जैसे कि मेरे पास भी नहीं है, तो हाथ जो हमारी उंगली होती है वो बेस्ट होती है मेकअप के लिए। तो डार्क मैंने ब्लू लिया है और उसे हम अच्छे से लगा लेंगे। और ये आई मेकअप में भी बहुत ज़रूरी है कि आप अच्छे से स्मज करें, ऐसे लगा के थोप के छोड़ ना दें। जितने अच्छे से आप उसे ब्लेंड करे करोगे ना, आपका बहुत ही अच्छे से आई मेकअप निखर कर आएगा। उसके बाद मैंने फिर से लिया है और डैप डैप करके आईलिड पे अपना लगा लिया है, ताकि जो है ना वो थोड़ा सा खिल के दिखे हमारा आईलिड। उसके बाद हम उसे अच्छे से स्मज कर देंगे और स्मज करने के बाद आप देख सकते हो ज़्यादा मैंने हैवी आई मेकअप नहीं किया है, क्योंकि वो बिल्कुल ही मुझे अजीब लगता है हैवी आई मेकअप। और त्यौहार वगैरह पे तो थोड़ा लाइट ही ठीक है। वैसे अपनी मर्ज़ी, आपको अगर डार्क पसंद है तो आप डार्क भी कर सकते हो। और ये जो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी गलती कर दी थी, उसके बाद मैंने आईलाइनर लगा लिया। और ये जो फेस पाउडर मैं अभी यूज करी, ये ना फाउंडेशन लगाने के बाद ही यूज करना चाहिए। जैसे हमने फाउंडेशन लगा लिया उसके बाद तुरंत हमें अपने फाउंडेशन लगाने के बाद फेस पाउडर लगा लेना चाहिए, ताकि हमारा जो मेकअप है वो सेट हो जाए। तो मैं भूल गई थी।
तो उसके बाद मैंने लगाया है आई मेकअप के बाद मैंने लगाया। उसके बाद मैंने लगा लिया है काजल। और काजल लगाने के बाद जो हमने डार्क ब्लू लिया था ना अपने आई मेकअप के लिए, वही साइड लेके मैं लोअर आई लेसेस पे भी थोड़ा हल्का हल्का स्मच कर रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा लुक आएगा आपकी आईज़ का। उसके बाद मैंने लगा लिया है लिप लाइनर। लिप लाइनर से अपनी लिप को हम लाइनिंग बना लेंगे और अच्छा सा ना आपका लिपस्टिक निखर कर आता है। तो ये लाइनिंग ज़रूर बनाएँ, लिप लाइनर यूज़ ज़रूर करें और एकदम डार्क साइड का यूज़ ना करें। बहुत लोगों को मैं देखती हूँ कि हमारा जो लिप लाइनर होता है वो बिल्कुल डार्क होता है और लिपस्टिक जो होता है वो लाइट होता है, तो वो बिल्कुल अजीब दिखता है। तो ऐसा लगाएँ जो कि हमारे लिपस्टिक में छिप जाए। बस हमें लाइनिंग देने के लिए वो करना होता है। तो देखिए हमारा जो मेकअप है, मेरा मेकअप है वो कंप्लीट हो चुका है। तो अब मैं ज्वेलरी वगैरह पहन लेती हूँ और मैं आप लोगों को बता दूँ कि इतना मेकअप तो मैंने पहली बार किया है। पहली बार मतलब मैंने करवा चौथ में किया था तो उतने अच्छे से मेरा आई मेकअप नहीं हुआ था, बट इस बार आप लोग बताइएगा कैसा हुआ है। और अब मैं ज्वेलरी वगैरह पहन रही हूँ, उसके बाद मैं आप लोग को अपना फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो आप लोगों को कैसा लगा मेरा ये मेकअप लुक? अच्छा लगा हो तो शेयर कर दीजिएगा। Okay, love you, take care, bye bye.